हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे new vacancies को लेके। अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ पास कर रखी है, आपके लिए काफ़ी शानदार वैकेंसीज रहने वाली हैं, तो आप इन फॉर्म को फिल करना मत भूलिए। आपके लिए ये फॉर्म एक मतलब काफ़ी बढ़िया फॉर्म रहने वाले हैं और काफ़ी बढ़िया इनमें सैलरी रहने वाली है। कौन-कौन से फॉर्म है और कैसे कैसे इनको फिल करना है, अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ कर रखी है, आपके लिए काफ़ी शानदार वैकेंसी रहने वाली है। तो let's start this important video part. Channel से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ आपको लेके चलते हैं। तो let's start this important part. तो जी आ जाएगा फ्रेंड्स आपका। सबसे पहले बात करें इंडियन एयरफोर्स में आपकी ये वैकेंसीज जो आउट हुई हैं, इसके लिए आपने जो अभी ऑनलाइन फॉर्म है आपके वो अप्लाई करना आप स्टार्ट कर दीजिए। सतारह जनवरी से लेके छः फरवरी तक Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और इसके लिए जो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन मेल और फीमेल के लिए जो सिलेक्शन टेस्ट है आपका वो सतारह मार्च के बाद जहाँ पे किया जाएगा इंडियन एयरफोर्स में जाने के लिए। तो इसके लिए मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ भी आपकी बता दी गई है। अगर आप कैंडिडेट दो जनवरी 2004 के बाद और दो जुलाई 2007 से पहले पैदा हुए हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इक्कीस एज आपकी एनरोलमेंट के समय होनी चाहिए। मैरिशियल स्टेटस यानी कि ओनली अनमैरिड होने चाहिए। आपके सब्जेक्ट में टेन प्लस टू में आपके मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश होनी चाहिए पचास परसेंट मार्क्स के साथ। तो अगर अदर देन साइंस है तो पचास परसेंट टोटल होने चाहिए और पचास परसेंट आपके इंग्लिश में होने चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। हाइट इसमें मेल की वन फिफ्टी टू पॉइंट फाइव और फीमेल्स की चाहिए वन फिफ्टी टू और हिली और नॉर्थ ईस्ट की वन फोर्टी सेवन और लक्षद्वीप की मिनिमम हाइट वन फिफ्टी। मेल के लिए चेस्ट फाइव सेंटीमीटर, फीमेल के लिए जो जहाँ पे चेस्ट और वेट प्रपोर्शन रखा गया है और डेंटल के फोर्टीन पॉइंट होने चाहिए, हियरिंग सिक्स मीटर से सुनना सुनाई देना चाहिए, कलर विजन सेकंड इसका रहता है, ठीक है। तो बाकी के हेल्थ क्राइटेरिया भी जहाँ पे रखे गए हैं और बाकी का आपको जो इसमें कंडीशंस रहेंगे, जेंडर फीमेल के लिए अनफिट और फिट के लिए उनको रिव्यू किया जाएगा। अग्निपथ के लिए आपका मैग्नी-, मेडिकल का कंप्लीट देख सकते हो, बॉडी टैटू नहीं होना चाहिए। टर्म्स एंड कंडीशन जहाँ पे चार साल का इंगेजमेंट रखा गया है, ट्रेनिंग आपका रहेगा, लीव रहेगा जिसमें thirty day leave, sick leave जो मेडिकल अपॉइंटमेंट के बेस, बाकी आपको सेवानिधि और कैश जो भी जहाँ पे अग्निपथ स्कीम के तहत रहता है। इसमें आपको साइंस सब्जेक्ट में सिक्सटी मिनट होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश रहता है, और अदर देन साइंस में पैंतालीस मिनट इंग्लिश और रागा इसमें पूछा जाता है और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव का नेगेटिव मार्किंग आपका इसमें होगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, इसमें फेज़ वन और फेज़ टू भी रहता है। फेज़ टू के जो भी ऑनलाइन कैंडिडेट के एडमिट कार्ड है उसका कलर प्रिंट लेके आपने वहाँ पे जो भी आपको सेंटर दिया होगा वहाँ पे रिपोर्ट आपने करना है, ठीक है। तो ये आपका कुछ ना कुछ एयरफोर्स में जो वैकेंसी, इसमें जो सात मिनट में सोलह सौ मीटर फीमेल के लिए आठ मिनट दिए जाते हैं। पुशअप्स और सिटअप्स यहाँ पे रखे गए हैं, ये भी आपका होगा। और इसमें एडाप्टिबिलिटी टेस्ट रहता है जो फेज़ टू में। उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन भी जहाँ पे रहता है। मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद जहाँ पे बात करें आपने इसमें अग्निपथ में ऑनलाइन अप्लाई करना है, tenth twelfth examination fees five fifty आपकी रहेगी। और उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन ये है आपका जो भी एग्जाम है सतारह मार्च के बाद आपका होगा। प्रोविजनल एनरोलमेंट लिस्ट आपकी निकाली जाएगी और आपको इसके लिए अप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है। और साथ में ये ट्वेल्थ पास रहेगा, टेंथ पास आपकी CRPF में और railway में new vacancies out हुई हैं, आप उनमें अप्लाई कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कुछ भी डाउट्स हों तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।